So welcome all to this energetic session. मैं हूं यशवंत चव्हाण और आज C3 capsule series का थर्ड सेशन है। इसमें आप सभी का स्वागत है। इस सेशन में आज वापस एक बार GOC के बहुत ही बढ़िया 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 से क्वेश्चन मैं आपसे सॉल्व करवाने वाला हूं। तो मेरे प्यारे दोस्तों देखो, आज है ना बहुत बढ़िया लगने वाला है आप लोगों को। आप बोलेंगे सर क्या जबरदस्त सेशन है। चलो बच्चों, strongest base among the following, पहले क्वेश्चन का आंसर बोलो फटाफट जल्दी। यस, कुछ लोग ए बोल रहे हैं because this is a tertiary amine, कुछ लोग बी बोल रहे हैं और बी का रीजन मैं उनसे पूछने वाला हूं, बी का रीजन पूछने वाला हूं। कोई, हाँ, कोई पार्टिसिपेंट जिसका माइक मैं अनम्यूट कर सकता हूं? हम्म, आर यू रेडी? कोई बता सकता है मुझे इसका रीजन? हाइपर कॉन्जुगेशन? ए भैया हाइपर कॉन्जुगेशन वगैरह कुछ नहीं होता इधर। सुयश म्हणतोय सर मी सांगतो। चल सुयश अनम्यूट।
इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप है सर।
इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, आणखी काही रीजन बेटा? ऐश्वर्या सांगू शकते? सांगते का ऐश्वर्या? हँड्सअप करो, हँड्सअप जिसको बोलना है वो। लोन पेअर रेझोनन्समध्ये नाही जात, रेझोनन्समध्ये असते बेटा ती। हम्म, चला सांगा लवकर लवकर। प्लस एम दाखवतो, व्हॉइस खूप लो आहे। माझा व्हॉइस चांगला आहे बेटा शिवानी। हा, स्पॉटलाइट करू का? चलो बच्चों, ये टर्शरी अमाइन है, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर, लेकिन तीन बेंजीन रिंग होने की वजह से तीनों बेंजीन रिंग में वो रेजोनेंस में जाएगा, तो इसलिए उसकी बेसिसिटी कम रहेगी। यहां पर नाइट्रोजन है, ये सेकेंडरी अमाइन है, राइट, ये सेकेंडरी अमाइन है, राइट बच्चों। लेकिन यहां पर अगर आप देखोगे तो बी में ये नाइट्रोजन है, इसका लोन पेयर रेजोनेंस में जाता है इसके पास, इसका भी लोन पेयर रेजोनेंस में अल्टरनेट जाएगा इसके पास, लेकिन ये वाला जो नाइट्रोजन होगा उसका लोन पेयर कहीं पर भी रेजोनेंस में नहीं जाता है बच्चों। तो सबसे ज्यादा एसिडिक कौन होगा? Option B. और इस बेस का नाम जानते हो? कोई बताएगा मुझे? Basic, basic, sorry basic. This is a guanidine base.
ग्वानिडीन बेस जिसका पीएच होता है माय डियर फ्रेंड्स 15, 13 टू 15 के रेंज का बेस है ये। <laughs> इसलिए यहां पर डोनर ग्रुप ज्यादा है बच्चों, यहां पर एक ही डोनर ग्रुप है। ध्यान में आया आप लोगों को? मस्त लग रहा है क्या? एकदम जबरदस्त लग रहा है क्या? Most basic, most basic resonance में जाता है, लेकिन एक नाइट्रोजन का लोन पेयर कंटिन्यूअस क्या है, रेजोनेंस में नहीं है। ये नाइट्रोजन का लोन पेयर कहीं पर भी रेजोनेंस में नहीं है, और इधर से उसको दोनों नाइट्रोजन सपोर्ट करेंगे इलेक्ट्रॉन देने के लिए बिकॉज ऑफ डबल बॉन्ड। यहां पर वैसा कुछ भी नहीं है, यहां पर प्लस आई इफेक्ट से डोनेशन हो रहा है, यहां पर लोन पेयर के थ्रू डोनेशन हो रहा है, तो सबसे ज्यादा लोन पेयर डोनेट वो करेगा। यस, चलो तो आगे जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन। हा, एक्झाम मध्ये पण असंच होऊ शकतं। निखिल, निखिल म्हणतोय की सर माझा पहिलाच प्रश्न चुकला। मित्रा निखिल, परीक्षेत सुद्धा असं होऊ शकतं की पहिला नाही, पहिले दोन तीन प्रश्न आपल्याला येणारच नाहीत, पण त्याच्यामुळे आपला कधीच कॉन्फिडन्स कमी होऊ द्यायचा नाही मित्रा। लक्षात येईल? Is it so? In which of the following cases the carbocation 1 is less stable than carbocation 2? बेटा ये सब कार्बोकैटायन है, आपको दिख रहे हैं कि नहीं पता नहीं। दीज आर ऑल कार्बोकैटायंस हाँ बच्चा, दीज ऑल आर कार्बोकैटायंस बच्चों। ये कार्ब एनायन जैसे दिख रहे हैं लेकिन ये कार्बोकैटायन है सभी। ओके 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 ओके, बोलो बोलो बोलो। First is less stable than second. यहां पर देखो first is more stable than second. यहां पर देखो ये रेजोनेंस में first is more stable than second. यहां पर देखो ये sp2 कार्बन पे, ये sp3 पे, second is more stable than first. यहां पर देखो कार्बोकैटायन के बाजू में हम्म first is more stable than second. So answer is C. कितने लोगों का आया? सब लोगों को आया क्या? सर थोड़ा जूम इन कराना। ए कशाचं जूम इन करायचं, किती मोठं दिसतंय? ये बड़ा दिख रहा है ना सबको? प्रॉब्लम है दिखने में कुछ? आज दोनशे पस्तीस लोक झालेले आहेत या सेशन मध्ये। मला पाचशे लोक पाहिजेत, पाचशे, फाईव्ह हंड्रेड। बस नादच करायचा नाही बस। आणि एक दिवस असा असेल की पूर्ण महाराष्ट्रातील लोक या सेशन मध्ये असतील। ट्वेल्थ रिपीटर कोई भी चलेगा अपने को। अरे क्लियर दिसतंय ना रे बेटा?
बस का केलं झूम, हाँ क्लियर है। Next question, question number 3, benzoic acid. ये बेंजिलिक पोजीशन पे COOH दिया है, ये COOH है, ये कार्बन देखो, ये कार्बन देखो, ये कार्बन देखो। अब यहां पर CH2COOH, CH2COOH, CH2COOH है बच्चों, और ये जो CH2 है ये किसे अटैच्ड है? बेंजीन को। ये CH2 किसे अटैच्ड है? डबल बॉन्ड को। और ये CH2 किसे अटैच्ड है? CH3 को। Arrange the following acid in decreasing order of H plus ion concentration. Decreasing order of H plus ion concentration, and answer is 1, because benzene का माइनस आई इफेक्ट होगा यहां पर। उसके बाद डबल बॉन्ड sp2 carbon का, और यहां पर sp3 carbon है। अच्छा लगा, वेरी गुड, मस्त आलं ना सगळ्यांना? रीझन पण कळताय का तुम्हाला? अरे रीझन पण कळताय का सांगा फक्त, ते सगळ्यात जास्त महत्वाचं आहे माझ्यासाठी. C3 capsule सेशनमध्ये शिकून गेलेला विद्यार्थी कधीच अनआन्सर्ड नाही राहिला पाहिजे अशा टाईपच्या क्वेश्चन्सला. This is the promise of this session to you. चलो बच्चों, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके स्क्रीन पर. बेंझिन sp2 आहे ना रे बेटा, sp2 मुळे मायनस आय जास्त स्ट्रॉंग असेल त्याचा, कारण रेझोनन्स तर दाखवणार नाही CH2 ला तो. Okay, arrange increasing order of their Ka value. Ka value means what बच्चा? सर डिक्रीजिंग आणि इन्क्रीजिंगमध्ये कन्फ्युज होतं. डिक्रीज होणे म्हणजे जास्तीकडून कमीकडे जाणे, इन्क्रीज होणे म्हणजे कमीकडून जास्तीकडे जाणे. लेफ्ट टू राईट धरलं तर, पण ॲरो दिले तर तुम्हाला डिक्रीजिंग इन्क्रीजिंग ऑर्डर ॲरोवर डिपेंड असते. बरोबर, मस्त लगा. पीके नहीं, Ka value is directly proportional to acidity बेटा. Ka value is directly proportional to acidity. जितना Ka ज्यादा उतना डिसोसिएशन ज्यादा और उतनी उसकी एसिडिटी ज्यादा होती है. And it is inversely proportional to pK, which is inversely proportional to pH. मेरे दोस्तों ऑक्झॅलिक ऍसिड. ज्या लोकांना यांचे स्ट्रक्चर माहित आहे ना, आ, इसके लिए क्या लगेगा, नॉमेनक्लेचर भी लगेगा. नॉमेनक्लेचर कसं वाटलं? स्ट्रक्चरच माहीत नसतील तर अशा टाईपचा प्रश्न एक्झाममध्ये सुटणार नाही, नाही, नाही. दोस्तों, इस सेशन में आप लोग मुझसे सीखने वाले हो काफी सारी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें, और जिसकी शुरुआत हो चुकी है माय डियर फ्रेंड्स. देखो यहां पर देखो, ऑक्सैलिक एसिड क्या होता है बच्चों? ऑक्सैलिक एसिड होता है COOH single bond COOH, right. Succinic acid होता है, सक्सिनिक एसिड होता है COOH, हाँ सक्सिनिक एसिड. एक मिनट ना बेटा, कुठे गेला ते? हम्म, this is COOH. Malonic acid, malonic acid COOH, COOH and adipic acid COOH, COOH. जितना COOH एक दूसरे के पास होगा उतनी उसकी एसिडिटी ज्यादा, यानी 1 सबसे ज्यादा एसिडिक होना चाहिए और 4 सबसे कम एसिडिक होना चाहिए. 1 सबसे ज्यादा एसिडिक होना चाहिए, 4 सबसे कम एसिडिक होना चाहिए. एक ही ऑप्शन है यहाँ पर, एलिमिनेशन से ही निकल जाएगा डायरेक्ट. डायरेक्ट एलिमिनेशन न काढू शकतो, कारण इकडे दोन कार्बोक्सिलिक ऍसिड डायरेक्टली बॉन्डेड आहेत एकमेकांना, इकडे दोन कार्बनचा डिफरन्स आहे, इकडे एक कार्बनचा डिफरन्स आहे, इकडे चार कार्बनचा डिफरन्स आहे. म्हणजे काय मित्रांनो, या अशा टाईपच्या ऍसिड्समध्ये काय करायचंय तुम्हाला, जे डायरेक्ट एकमेकाला बॉन्डेड आहे त्याची ऍसिडिटी सगळ्यात जास्त, नंतर मॅलोनिक ऍसिड 3, नंतर सक्सिनिक ऍसिड 2, नंतर एडिपिक ऍसिड 4. कैसा लगा क्वेश्चन? कसा होता? एकदम गुगली. गुगली याच्यासाठी की जर स्ट्रक्चर माहीत नसतील तर हा प्रश्न सोडून द्यायचा, सोडून द्यायचा, सोडवायचा नाही, कारण स्ट्रक्चर सोबत मजाक नाही. मस्त प्रश्न होता रे पिल्लांनो. मोस्ट पॉवरफुल लिव्हिंग ग्रुप, ओ हो हो, क्या क्वेश्चन है ये. ज्यांच्याकडे ऍसिडिटीची, मायनस आय इफेक्टची, मायनस आर इफेक्टची ऑर्डर असेल ना, त्यांना असं आतून उकळ्या फुटत असतील की सर हा आम्ही केलेलं आहे, आम्ही केलेलं आहे, आम्ही केलेलं आहे. वाह बेटा, सबसे मोस्ट पावरफुल लिव्हिंग ग्रुप होता है <laughs> F minus, F minus, electron bond जेवढा जास्त पोलार तेवढा तो गुड लिव्हिंग असतो पिल्लांनो. इलेक्ट्रॉन लेकर भाग जाएगा. कैसा लगा? लीविंग यानी निकलने वाला. कार्बन के साथ इसको बॉन्ड किया, इसको बॉन्ड किया, इसको बॉन्ड किया, इसको बॉन्ड किया, तो कौन जल्दी निकलेगा? हे कळतंय का? या सेशनमध्ये तुम्हाला इतका फायदा होणार आहे, तुम्ही म्हणसाल की वाह. Arrange the following in increasing order of pH value. बेटा increasing order of pH value means what? Halogens are good leaving Shreya, जल्दी बोलो बेटा. pH value, increasing order of pH value means what? अब यहाँ पर NH2 नाइट्रोजन ऐसे दिए, यानी ये कौन है? अरे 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 बेसिसिटी का ऑर्डर देखो रे. Hello, basicity is directly proportional to pH. तो जि, जितनी बेसिसिटी ज्यादा, ये कौन है? सेकेंडरी अमाइन है, एलिफेटिक अमाइन, और ये दोनों क्या है? एरोमेटिक अमाइन. तो aliphatic amines are more basic than aromatic amines होता है मेरे दोस्तों. अच्छा लगा? तो यहाँ पर क्या होता है, ये नाइट्रोजन का लोन पेयर एक बेंजीन रिंग में जा रहा है, यहाँ पर नाइट्रोजन का लोन पेयर इधर भी जा रहा है और इधर भी रेजोनेंस में जा रहा है, दो बेंजीन रिंग में, तो उसकी बेसिसिटी सबसे कम हो गई, यानी उसका पीएच भी सबसे कम रहेगा। तो सबसे ज्यादा पीएच रहेगा 3 ग्रेटर देन 1 ग्रेटर देन 2। अच्छा लगा? 3 ग्रेटर देन 1 ग्रेटर देन 2। आंसर आया ना? आला का? एलिफेटिक सबसे ज्यादा बेसिक क्यों रहते सर? बेटा सबसे ज्यादा बेसिक नहीं बोला मैंने, एलिफेटिक और एरोमेटिक में कौन ज्यादा बेसिक? एलिफेटिक ज्यादा बेसिक होता है बच्चा। क्यों? बिकॉज एरोमेटिक में नाइट्रोजन का लोन पेयर जो है वो रेजोनेंस में चला जाता है। अच्छा लगा? अच्छा लगा? हम्म। सृष्टि कहती है 3 2 1 होना चाहिए। बेटा ये नाइट्रोजन का लोन पेयर इधर भी बेंजीन और इधर भी, दो बेंजीन में रेजोनेंस में जाएगा, तो जल्दी बाहर डोनेट करेगा क्या? यस सुयश, करेक्ट। चलो आगे जाते हैं दोस्तों। हो गया ना आपका? अरे मी तुमच्या सोबत चालतोय, तुम्ही माझ्या सोबत चालताय का? माझ्या सोबत चालण्याचं प्रॉमिस करा।
मुझे तो गलत लग रहा है। <laughs> पिल्या, हम्म, यहाँ पे नाइट्रोजन का लोन पेयर रेजोनेंस में है, इसका भी रेजोनेंस में है, इसका भी रेजोनेंस में है, लेकिन ये प्राइमरी अमाइन है, ये सेकेंडरी अमाइन है और ये टर्शियरी अमाइन है दोस्तों। तो 3 2 1 इसका ऑर्डर होना चाहिए, 3 ग्रेटर देन 2 ग्रेटर देन 1, ऑप्शन डी। अरे काय चुकीचा आन्सर सांगायला लागले रे तुम्ही। हाँ, इसका आंसर सी भी आ सकता है, है ना। 2 less than 1 and greater than 3, less than 3 ऐसा, 1 इज ग्रेटर देन, नहीं नहीं सी भी नहीं आ सकता, नहीं आ सकता। डी टर्शरी सबसे ज्यादा रहेगा ना बेटा। स्ट्रक्चर क्या है इसका? ये नाइट्रोजन 2 आर ग्रुप है, ये नाइट्रोजन एनएच एक आर ग्रुप है, ये नाइट्रोजन NH2 है। Correct order of basic strength बोलना है आपको, highest basicity. So tertiary, secondary, primary, 3 2 1, 3 2 1। यहाँ पे एरो दिए हैं लेकिन 1 ग्रेटर देन 2 ऐसा बोल रहा है, 1 ग्रेटर देन 2 तो नहीं होता है, कैंसल। 1 ग्रेटर देन 3 भी नहीं है, 1 ग्रेटर देन 2 भी नहीं है, चलो कैंसल। आगे आगे मिथाइल उसे प्लस आई के थ्रू सपोर्ट करेगा। अरे तो फिर बेसिसिटी बढ़ेगी ना प्रार्थना। एक्साइटमेंट मध्ये रॉंग होणारे क्वेश्चन्स म्हणजे तुम्हाला कळालं का की आपण काय करतोय, आपल्याला जिथे प्लस फोर भेटू शकतात तिकडे आपण मायनस वन घेऊन येण्याचा प्रयत्न करतोय. Consider the following species OH minus, CH3O minus, CH3 minus and nitrogen minus, NH2 minus. Arrange these nucleophilic species in their decreasing order of nucleophilicity. What do you mean by nucleophilicity? जो जल्दी इलेक्ट्रॉन देता है उसे न्यूक्लियोफिलिक कहते हैं बच्चा. Those which can donate electrons easily are called as nucleophiles. तो सबसे इजीली यहां पर कौन है देखो, ऑक्सीजन पे नेगेटिव चार्ज है, यहां पर भी ऑक्सीजन नेगेटिव, यहां नाइट्रोजन नेगेटिव और यहां कार्बन नेगेटिव। किसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कम है? जिसकी इलेक्ट्रोनिगेटिविटी कम है वो नेगेटिव चार्ज को कम होल्ड करेगा, नेगेटिव चार्ज को कम होल्ड करेगा यानी इलेक्ट्रॉन जल्दी दे देगा, यानी सी सबसे ज्यादा रहना चाहिए, सी सबसे ज्यादा रहना चाहिए, यानी option C and option B cancel, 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 cancel. Popatlal का बराबर। फिर सी के बाद कौन आना चाहिए बच्चों? सी के बाद आना चाहिए डी, सी के बाद आना चाहिए डी, और एक ही ऑप्शन है, बाकी दो नहीं भी किए तो चलता है, इन दोनों में कंफ्यूजन है तो भी चलता है। अच्छा लगा, 248 हो गए हैं आज, वाह बढ़िया, मजा आ रहा है। Carbon negative greater than nitrogen negative greater than oxygen negative. Sahil उल्टा लिहिलं बेटा तू बेसिसिटी मध्ये, बेसिसिटी में। और ए और बी में कैसा कंपेयर करेंगे दोस्तों? ए और बी में कैसा कंपेयर करेंगे बच्चों? ओ माइनस को हाइड्रोजन लगा है, ओ माइनस को मिथाइल लगा है, तो प्लस आई इफेक्ट से उसका नेगेटिव चार्ज डेंसिटी बढ़ेगा और वो जल्दी इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, न्यूक्लियोफिलिसिटी उसकी ज्यादा रहेगी। आया ध्यान में? सो इट इज सी। अच्छा लगा? अच्छा, इलेक्ट्रोनेगेटिव ऑर्डर सांगितली। क्वेश्चन कसा होता बघा, आपल्याला खूप मोठे मोठे क्वेश्चन सॉल्व्ह करता येतात आणि छोटे क्वेश्चन चुकतात किंवा इझी क्वेश्चन चुकत असतील तर आपण डेंजरमध्ये आहेत, आपण डेंजरमध्ये आहेत. कारण मित्रांनो ह्याच टाईपच्या क्वेश्चनमध्ये आपली विकेट पडते, हा विकेट पडते. बघा काही लोक इंडक्टिव्ह इफेक्ट सोडून मेझोमेरिकचे ऑर्डर लावतात, काही इलेक्ट्रोनिगेटिव्हिटी लावतात, अशा वेगवेगळ्या गोष्टी लावतात. त्याच्यासाठी तर हे सेशन घेतोय बेटा आपण. ओके, तो नेगेटिव चार्ज किसके ऊपर है, इस क्वेश्चन को वापस एक बार समझा रहा हूं मैं. नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन पे है, ऑक्सीजन पे है, नाइट्रोजन पे है, कार्बन पे है. तो कार्बन बहुत इजीली दे सकता है, यानी उसकी न्यूक्लियोफिलिसिटी ज्यादा है, इलेक्ट्रॉन देने की पावर ज्यादा है, तो कार्बन जल्दी देगा, उसके बाद नाइट्रोजन, उसके बाद ऑक्सीजन, फिर सी के बाद क्या आना चाहिए, डी, सी के बाद डी, एक ही ऑप्शन है. ओके, फिर उसके बाद OH में और OCH3 में कौन देना चाहिए, CH3 का प्लस आई इफेक्ट इस O माइनस की इलेक्ट्रॉन डेंसिटी और बढ़ाएगा, इसलिए वो जल्दी न्यूक्लियोफाइल जैसा इलेक्ट्रॉन देगा. मस्त लगा ना? कमी क्वेश्चन झाले तरी चालतील, मला त्याची भीती नाहीये. मला तुम्हाला विचार कसा करायचा एखाद्या क्वेश्चनसाठी ते शिकवायचं आहे या सेशनमध्ये. Yes, which of the following shows the correct order of decreasing basicity in aqueous medium? मस्त क्वेश्चन आहे हा, हा तर लर्न करायचाच क्वेश्चन आहे. 2 1 3 0, because they are methyl amines. अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, शौक लगा, शौक लगा, शौक लगा, शौक लगा, अच्छा लगा क्या? अरे बेटा मिथाइल अमाइन का पूरा के पूरा ऑर्डर लर्न कर लिया है ना.
अमाइन के एक्सरसाइज का क्वेश्चन है ये। मिथाइल अमाइंस के लिए, हेलो बच्चों, मिथाइल अमाइंस के लिए होता है 2130 एक्वस कंडीशन में, और इथाइल अमाइंस के लिए होता है 2310। ये ऑर्डर अगर आपको याद नहीं है तो कम से कम 5 लोगों को सिखाओ और उनको बताओ कि चव्हाण सर ने बोला है 5 लोगों को सिखाना है। एक स्पेशल बॉक्स करून दिला होता याचा मी, आठवत असेल तुम्हा लोकांना। सो इट इज 2130 सी। 2019 चा क्वेश्चन है हा। एक्वस मीडियम दिलेला है बेटा, एक्वस। अगर एक्वस मीडियम नहीं देते थे तो ऑर्डर कैसा रहता? Tertiary greater than secondary greater than primary greater than zero, zero यानी अमोनिया। अच्छा लगा, आगे जाते हैं भैया, आगे जाते हैं, समय नहीं है हमारे पास। Stability of the following radicals are given below. मस्त मस्त प्रश्न काढलेत मी आज तुमच्यासाठी, म्हणजे तुम्ही म्हणसाल 250 हो गए हैं वापस एक बार। मस्त क्वेश्चन काढलेत मी। बस बस बस, मज्जानो लाइफ, जल्दी सॉल्व करो। और मैंने आपसे कहा है कि इस सेशन में कोई भी आ सकता है, आपके फ्रेंड्स भी आ सकता है, कोई भी आ सकता है। जिस किसी को ऐसा लगता है कि मेरा NEET JEE में रैंक आना चाहिए, अच्छे इंस्टीट्यूट में जाना है, you can join C3 capsule ले सकते हैं। तो आपके फ्रेंड्स को अगर ज्वाइन करना है तो उनके लिए एक अपॉर्चुनिटी, C3 का ऐप डाउनलोड करो, CHAVAN CHEMISTRY का ऐप डाउनलोड करो। ऐप डाउनलोड करने के बाद बैच कोड मांगेगा, तो इसका बैच कोड है C3 capsule. बस C3 capsule डालो और एंटर हो जाओ। इसका पीडीएफ वगैरह सब कुछ उस ऐप में मिलेगा, राइट बच्चों? हाँ देखो यहां पर एक फ्री रेडिकल है, हाँ इसको देखो थोड़ा सा, ये फ्री रेडिकल है बेटा, फ्री रेडिकल, यहां पर फ्री रेडिकल है। This is primary, this is tertiary allylic, this is tertiary allylic, this is allylic primary, primary allylic and this is vinylic. Carbon free radical वैसे भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, और अगर वो डबल बॉन्ड वाले कार्बन पे आ गया तो और ज्यादा अनस्टेबल हो जाएगा। तो सबसे अनस्टेबल कार्बन फ्री रेडिकल इसमें कौन है? फर्स्ट वाला सबसे अनस्टेबल है बेटा, फर्स्ट सबसे अनस्टेबल। बस बस बस, जर अनस्टेबल काढला तरी याचं उत्तर येऊन जात रे पिल्ल्यांनो। अरे अरे अरे, याच्यात दुसरं उत्तरच नाहीये।
इतकं कॉन्फिडेंटली आपल्याला असे प्रश्न सोडवता येतात मित्रांनो. इसमें दूसरा आंसर ही नहीं है. वन सबसे कम स्टेबल है बिकॉज वो विनाइलिक कार्बन फ्री रेडिकल है और विनाइलिक कार्बन फ्री रेडिकल सबसे अनस्टेबल होता है रे. हाँ, डबल बॉन्ड वाले कार्बन पे आ गया. वैसे ही डबल बॉन्ड sp2 होता है, sp2 की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन की ज्यादा होती है, उसके ऊपर फ्री रेडिकल आ गया तो उसकी तो जान ही चली जाएगी. थर्ड मध्ये फिनाइल नाही रे पिल्या, कोण आहे ऋतुजा? हा बेन्झिन रिंग आहे का बेटा? सर हे क्वेश्चन NEET लेवलचे आहे की JEE लेवलचे? दोन्ही लेवलचे बेटा. ह्या टाईपचे क्वेश्चन सगळ्या एक्झाम मध्ये येतात. ह्या टाईपच्या क्वेश्चनला C3 मध्ये, C3 सिरीज मध्ये, कॅप्सूल सिरीज मध्ये जेवढे क्वेश्चन मी घेणार आहे, NEET, JEE याच्या रिलेटेड जेवढे एक्झाम्स आहेत सगळ्यांना कामाला येतील. <laughs> श्रीराम म्हणतो की हे क्वेश्चन C3 लेवलचे आहेत. यस, NEET और JEE मेन का लेवल थोड़ा बहुत सेम है बेटा, सिर्फ थोड़ा न्यूमेरिकल क्वेश्चंस JEE में ज्यादा आते हैं, इधर थ्योरेटिकल क्वेश्चन ज्यादा आते हैं. सब कुछ रिमाइंड हो रहा है. कळालं का रे ऋतुजा, कळालं का तुला? हा, मग चला तरी पण ऑर्डर. विनाइल अनस्टेबल क्यों है बेटा? डबल बॉन्ड वाला कार्बन पहले ही sp2 हाइब्रिड होता है. sp2 हाइब्रिड कार्बन यानी डबल बॉन्ड जिसपे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा होती है उस पे पॉजिटिव चार्ज या कार्बन फ्री रेडिकल स्टेबल रहेगा क्या? कार्बन फ्री रेडिकल वैसे भी इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होता है, इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंसी sp2 कार्बन पे और अनस्टेबल हो जाएगी. हम्म, तू तुझं नाही म्हणत आहे ऋतुजा, दूसरी ऋतुजा आहे ती. ओके, सो ये 3 सबसे ज्यादा स्टेबल होगा बच्चों, उसके बाद अलाइलिक वाला सेकंड, उसके बाद 4 जो अलाइलिक नहीं है लेकिन sp2 कार्बन पे भी नहीं है, फोर्थ, और उसके बाद 1. 3 2 4 1 is a 4 answer. Question number 11, question number 11, CH3 minus is less stable than. Googly है ये, गुगली संभाल के सॉल्व करना है. गुगली है गुगली, संभाल के सॉल्व करना है. याचा आन्सर आल्यानंतर जो मजा येईल ना तुम्हाला, तुम्ही म्हणसाल वाह. या टाईपचे क्वेश्चन सॉल्व करायचे बेटा तुम्हाला, या टाईपचे क्वेश्चन्स. बढ़िया.
99% लोगों का आंसर सी आ रहा है। क्वेश्चन वापस एक बार पढ़ना है, राइट? हम्म, जिन लोगों का डी वगैरह ऐसा आ रहा है, बी ए आ रहा है, उन लोगों ने क्वेश्चन वापस पढ़ो कि सी एच थ्री माइनस से कम स्टेबल कौन है। बेटा कार्ब एनायन में स्टेबिलिटी कैसी होती है? सी एच थ्री यानी primary, C H three greater than primary greater than secondary greater than tertiary होता है। अब ये कौन है? सेकेंडरी। ये कौन है? सेकेंडरी, लेकिन यहां पर प्लस आई इफेक्ट ज्यादा है, <clears throat> बराबर। इनसे ज्यादा स्टेबल कौन है? प्राइमरी। और इन तीनों से भी ज्यादा स्टेबल मिथाइल है। अब यहां पर देखो कार्बन निगेटिव चार्ज और उसको कौन लगा? NO2। इधर तो रेजोनेंस में जाएगा यानी ज्यादा स्टेबल, यानी ये CH2 minus NO2 CH3 minus से भी ज्यादा स्टेबल है because of minus R effect of NO2, minus R as well as minus I, because वो रेजोनेंस में जा रहा है। हेलो, एन CH2 माइनस के नेगेटिव चार्ज को होल्ड करेगा तो सबसे ज्यादा स्टेबल वही हो जाएगा ना दोस्तों। अच्छा लगा बेटा श्रीनिधि, वापस एक बार सवाल पढ़ो। हाँ ऐसा हा प्रश्न नीट वाचला नाही म्हणून चुकू शकतो, बरोबर आहे बेटा? हा क्वेश्चन नीट वाचला नाही म्हणून चुकू शकतो। खरं सांगा, ज्या ज्या लोकांना ए बी किंवा डी पैकी आन्सर आलं त्या लोकांनी क्वेश्चन नीट वाचला नव्हता, घाई केली होती। अति घाई निगेटिव्ह देई रे भावांनो। <laughs> चला पुढे question number 12, most acidic compound. यहां पे तो डायरेक्ट फेनॉल दिया है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, ये कार्बोक्सिलिक एसिड है, इसके बेंजीन को NO2 लगा है, minus R plus H hyper conjugation, यहां पर नॉर्मल कार्बोक्सिलिक एसिड और फेनॉल सबसे कम आएगा। So D greater than B greater than C greater than A.
<laughs> प्रतीक, अरे प्रतीक नरुटे काय म्हणतोय सर, हे सेशन इतकं आवडतंय की असं वाटतंय की पुढच्या सगळ्या इन्स्टॉलमेंट आताच देऊन टाका. <laughs> ओ my गॉड मित्रा, हे इन्स्टॉलमेंटचं सेशनच नाहीये, दिस इज फ्री. बरोबर? मस्त वाटलं ना बेटा? या सेशनमध्ये तुम्ही असं ठरवून सोडवा मित्रांनो, परत एकदा ऐका, या सेशनमध्ये क्वेश्चन असं ठरवून सोडवा की क्वेश्चन चुकलाच नाही पाहिजे. बिकॉज 240 से भी ज्यादा लोग देख रहे हैं आपको गलती करते हुए. फेनॉलवर कोणता पण सोडला तरी तो कार्बोक्सिलिक ऍसिडपेक्षा कमीच राहणार. अमित, व्हेरी गुड. चलो question number 13, which of the following compounds carbon chlorine bond distance is minimum? सांगा, in which of the following compounds carbon chlorine bond distance is minimum? Carbon chlorine bond distance minimum कहां पर होगा रे? अगर ये क्लोरीन किसी विनाइलिक कार्बन को अटैच्ड है, यानी ऐसा कि जहां पर वो लोन पेयर रेजोनेंस में दे रहा है, तो ये डबल बॉन्ड बन जाएगा. यहां पर दे रहा है क्या रेजोनेंस में? नहीं. यहां दे रहा है क्या रेजोनेंस में? नहीं. यहां दे रहा है क्या रेजोनेंस में? हाँ हाँ हाँ. <laughs> अरे बी में कहां ज्यादा देर रहेगा ऋतुजा? पिल्या डायरेक्ट बेंजीनला नहीं रे ते अटैच्ड. सी ऑप्शन है इसका भैया. ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो है क्लोरीन का डायरेक्ट रेजोनेंस में जाता है डबल बॉन्ड के, तो यहां पर पार्शियल डबल बॉन्ड बनेगा, जहां पर bond length carbon chlorine bond की कम हो जाएगी. यहां पर भी रेजोनेंस नहीं है, यहां पर भी नहीं है, यहां पर भी नहीं है. आया क्या? अरे भैया आया क्या? अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा. चलो आगे आगे आगे, जल्दी जल्दी फास्ट, 10 मिनट बाकी है हमारे पास, बस 10 मिनट. डी के बाद बी क्यों डाला? अरे डी के बाद बी क्यों है बेटा? यहां पर डोनेटिंग ग्रुप है ना, डोनेटिंग ग्रुप की वजह से एसिडिटी कम हो जाती है ना पिल्ल्या. वैष्णवी, अच्छा कोण आहे दुसरं कोणतरी होतं ते, जाऊ द्या जाऊ द्या, चला पुढे चला.
Decreasing order of minus I effect of the triad, यानी तीन का ग्रुप, NO2, NH3 plus CN। हे जर चुकवलं तर इथून पुढचं पूर्ण सेशन उभं राहून करायचं, उभं राहून. ये अगर गलत आ गया तो इसके आगे का पूरा सेशन खड़े रहकर करना है बेटा, जहां कहीं पर भी हो आप लोग. बऱ्याच लोकांना उभं राहावं लागणार आहे. <laughs> अरे बऱ्याच लोकांना उभं राहावं लागणार आहे बेटा. जिस पर पॉजिटिव चार्ज होता है ना, वो सबसे स्ट्रॉन्ग माइनस आई इफेक्ट बताता है, समझे क्या? NH3 प्लस सबसे स्ट्रॉन्ग माइनस आई इफेक्ट रहेगा, माइनस आई है वो, इंडक्टिव रेजोनेंस की बात नहीं कर रहे हैं. फिर उसके बाद NO2 और फिर उसके बाद सायनाइड आएगा. आता सगळे उभे राहा, ज्यांचं ए आलेलं नाही त्या सगळ्यांनी उभं टाकायचंय. नाही आता उभं तर राहावंच लागणार आहे, कारण उभं जर नाही राहिलं तर आपलं लग्न होणार नाही बेटा. आपल्या सगळ्या मित्रांचं मैत्रिणींचं होईल, त्यांचे पोरं तुम्हाला मामा मामा म्हणतील, तरी लग्न व्हायचं नाही बेटा. <laughs> आ, बेटा पॉजिटिव चार्ज इंडक्टिव पूछा है रे बाळांनो, इंडक्टिव NO2 है माइनस आर दिखाता है स्ट्रॉन्ग, लेकिन इंडक्टिव में जिसका पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी रहेगा ना, ज्यादा जोर से खींचेगा ना रे. ये क्या करता है, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज नहीं है रे. ठीक है चलो फोर्टीन फिफ्टींथ वाला. इस क्वेश्चन में ये x की जगह पे pK value of the compound decreases if x is, ऐसा x लगाओ कि जिसकी वजह से pK वैल्यू डिक्रीज होगा. बेटा pK what, it is directly proportional to pH. pK decrease होगा, pH डिक्रीज होगा, यानी एसिडिटी बढ़ेगा. एसिडिटी बढ़ाने के लिए इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाना है कि डोनेटिंग ग्रुप लगाना है? इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगाना पड़ेगा. और इनमें ये डोनेटिंग है, डोनेटिंग है, डोनेटिंग है, यही अकेला इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है. हेलो, इज इट सो? लॉजिक कसं लावलंय क्वेश्चनला, लॉजिक कसं लावलंय मित्रांनो, लॉजिक है ना जबरदस्त. ये इवनिंग लेक्चर का एक बड़ा प्रॉब्लम होता है, काफी लोगों का ना डेटा खत्म हो जाता है इवनिंग तक, हाँ, इसलिए उनका इज इट सोपा हो जाता है मीटिंग में लास्ट लास्ट में.
<laughs> सर तुमची एनर्जी या सेशनला मॉर्निंगपेक्षा पण जास्त असते बेटा. या सेशनला दोनशे सदोतीस दोनशे पन्नास पोरं असतात, त्याच्यामुळे. <laughs> हा, तुम्ही सकाळी अशी एनर्जी दाखवली तर मी माझी एनर्जी बघा तुम्ही फक्त. आयुष पिल्या, <laughs> लेक्चर चालू आहे माझं. हम्म, चलो. Hydrogen attach to sp3 carbon in cyclopentadiene. बच्चों साइक्लोपेंटाडाइन, पहले स्ट्रक्चर निकाल लेता हूं. दिस इज साइक्लोपेंटाडाइन रे बच्चा. इजीली रिमूव्ड एज साइक्लोपेंटाडाइन का जो sp3 हाइब्रिड कार्बन है उसका हाइड्रोजन कैसा निकलेगा? हाइड्राइड निकलेगा, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल निकलेगा, प्रोटॉन यानी H प्लस निकलेगा के हाइड्रोजन एटम निकलेगा? <laughs> एक ही आंसर है भैया, जब ये हाइड्रोजन यहां से निकलेगा ना तो यहां पर क्या हो सकता है? दो चीजें हो सकती है, राइट बेटा? ये हाइड्रोजन मॉलिक्यूल और हाइड्रोजन एटम ना टाइम पास ऑप्शन है, इसको ना डायरेक्ट कैंसिल कर दो बेटा, कैंसिल है ये, पोपटलाल है ये, ठीक है। यहां पर हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, ओ सॉरी, हाँ यहां से इसको निकालना है मुझे, राइट। ये हाइड्रोजन है बच्चों, ध्यान से सुनो, ये भी निकाल देना है मुझे, ये बॉन्ड रखना ही नहीं है बेटा। हाइड्रोजन अगर इलेक्ट्रॉन देकर निकलेगा तो ये नेगेटिव और हाइड्रोजन H प्लस, और हाइड्रोजन अगर H माइनस निकला तो यहां पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। H प्लस देने के बाद कौन सा साइक्लोपेंटाडाइन ज्यादा स्टेबल हो रहा है? अरे बोलो, ये फर्स्ट हो रहा है कि सेकंड हो रहा है? सेकंड हो रहा है म्हणतात बाबा काही लोक. अरे बाबांनो, अरे हा एरोमॅटिक होतोय ना दादांनो, अरे पहला वाला एरोमैटिक हो रहा है ना, साइक्लोपेंटाडाइनिल एनायन, दो दो चार और दो छह इलेक्ट्रॉन्स आ रहे हैं कि नहीं हो रहा है क्या? मुंग्या आल्या का डोक्यात मुंग्या? Four N plus two electron rule follow कर रहा है, ये तो एंटी एरोमेटिक हो गया, चला गया, यानी यहां पर हाइड्रोजन H प्लस निकलना चाहिए दोस्तों, H प्लस कैसा लगा? प्रोटॉन निकलना चाहिए, यानी साइक्लोपेंटाडाइनिल एनायन बनेगा जो कि एरोमेटिक होता है, और एरोमेटिक एनायन ज्यादा स्टेबल होता है इसलिए वो H प्लस निकालेगा। अच्छा लगा।
रीझन खूप खतरनाक आहे त्याचे, महत्वाचं. हा क्वेश्चन निवडतानाच मला ना असं हसू आलं होतं, असं वाटलं होतं वा काय क्वेश्चन आहे, डोक्यात प्रकाश पडला. हा, जबरदस्त. This is really wow evening. Question कम भी हुए तो चलेगा, लेकिन ऐसा पढ़ाऊंगा ना इस सेशन में, बस. कॅप्सूल सेशनचे क्वेश्चन डायरेक्ट फायनल एक्झाममध्ये राहणार आहे. बघा तुम्ही, बघा तुम्ही. Which of the following order is correct for the decreasing reactivity towards ESR, electrophilic substitution reaction? Decreasing reactivity, जो बेंजीन को इलेक्ट्रॉन देने वाला है सबसे ज्यादा रिएक्टिव, जो लेने वाला है कम रिएक्टिव। वन सबसे ज्यादा, फोर सबसे कम, वन सबसे ज्यादा, फोर सबसे कम। बी एंड डी तो वैसे भी कैंसिल हो गया दोस्तों, अब बचा ए एंड सी, है कि नहीं? ए एंड सी. अब बोलो सेकंड एंड थर्ड में क्या कंपटीशन है? इसको तो माइनस आर वाला लगा है और ये नॉर्मल बेंजीन है, तो normal benzene will be greater than minus R C. अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, अच्छा लगा, कैसा लगा, कैसा लगा, कैसा? बस लेक्चरच्या एंडिंगला आयुषला बोलवा. श्रीरामला कळालं वाटतं इकडे आयुषचा आवाज चालू आहे बाजूला. <laughs> पोपटलाल म्हणलं की हसला तो डायरेक्ट. <laughs> ठीक है, चलो आयुष थोड़ा देर शांत बैठा बेटा, ये इतना सेशन होने के बाद मैं तुझे भी लाऊंगा इधर. Is it so? Arrange in decreasing order of basic strength. अब ये गलत नहीं करना है बेटा, ध्यान से सॉल्व करना है, ठीक से देखो मॉलिक्यूल क्या है, बेसिसिटी क्या है, बेसिक स्ट्रेंथ कैसे निकालते हैं. न्यूक्लियोफिलिक, न्यूक्लियोफिलिक अटैक एग्जैक्ट अपोजिट येईल भारत त्याचा.
देने वाला सबसे ज्यादा बेसिक होता है, लेने वाला सबसे कम बेसिक होता है। रे भैया देने वाला सबसे ज्यादा बेसिक होता है, लेने वाला सबसे कम बेसिक होता है। तो कौन है सबसे ज्यादा? फोर। सबसे ज्यादा फोर वाले दो option A and B cancel, right. अब साइनाइड भी लेने वाला है, यानी वन के कंपैरिजन में थ्री, वन ज्यादा थ्री कम, सी। <laughs> अरे डी नहीं रे ये पिलिया, वन ज्यादा रहेगा ना, सी तो लेने वाला ना, तो बेसिसिटी कम हो जाएगी ना इसकी। अरे देने वाला सबसे ज्यादा बेसिक होता है, लेने वाला सबसे कम बेसिक होता है। अच्छा लगा, मजा आ रहा है कि नहीं? पांच सेकंड के अंदर किया, वाह कौशिक बहुत बढ़िया बेटा। हाँ, देने वाला सबसे ज्यादा बेसिक हो, ये देने वाला है बेटा, ये लेने वाला है। तो लेने वाला इलेक्ट्रॉन पेयर को इतने जोर से खींचेगा तो लोन पेयर देने के लिए रहेगा ही नहीं रे। क्या बात, क्या बात। Which of the following is the most stable carbocation? दोस्तों गाने म्हणून शिकविले जाते C3। Which of the following is the most stable carbocation? अरे भैया जो एरोमेटिक होता है उसका क्या कहना, दुनिया में सबसे ज्यादा स्टेबल होता है ट्रोपोलियम कैटायन। अमित बढ़िया, मस्त आंसर रे पिल्लनो, मस्त। जो एरोमेटिक कार्बोकैटायन होते हैं दोस्तों सबसे ज्यादा स्टेबल होते हैं। अब इसमें ऑर्डर लगा सकते हैं क्या आप लोग? ये चलो ऑर्डर लगाओ एबीसीडी में फटाफट, एबीसीडी का ऑर्डर लगाओ। ए सबसे ज्यादा, फिर उसके बाद अलाइलिक और बेंजाइलिक में ज्यादा स्टेबल कौन? C. Benzylic is more stable, then allylic and then anti aromatic. अरे देने वाला एरोमेटिक की स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है रे। दो एरोमेटिक कंपाउंड नहीं देंगे बेटा ऐसे क्वेश्चंस में आपको कभी, राइट? दिए भी तो जिसमें रेजोनेंस ज्यादा उसकी स्टेबिलिटी ज्यादा बोल देना है। वाह क्या क्वेश्चन है ये, बहुत बढ़िया। ये निकालते समय मुझे ऐसा लगा था ना यार क्या क्वेश्चन है। चलो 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 जल्दी फास्ट बोलो। Select the order of correct option for stability of following resonance structures.
आज तो नया गाना बन गया यार बेसिसिटी के लिए, बेसिसिटी के लिए नया गाना बन गया आज। चलो, सो ऑप्शंस आर, यहां पर दोनों साइड में डबल बॉन्ड डबल बॉन्ड है, ये तो सबसे ज्यादा स्टेबल, वाई सबसे ज्यादा स्टेबल वाले दो option A and B cancel, Y सबसे ज्यादा स्टेबल वाले दो ऑप्शन। बेटा एक्स एंड जेड में कंपेयर करना है अब, हाँ दोनों में oxygen bearing negative charge and carbon bearing positive charge, carbon bearing negative and carbon bearing positive, carbon carbon का तो सेम है, डिफरेंस किन दोनों का है? इन दोनों का है। बेटा यहां पे कार्बन नेगेटिव, यहां पे ऑक्सीजन नेगेटिव, किसके पास ज्यादा स्टेबल होगा? ऑक्सीजन के पास ज्यादा स्टेबल होगा। तो दोस्तों ऑप्शन आएगा एक्स ग्रेटर देन जेड। हर देने वाला सबसे ज्यादा बेसिक होता है लेने वाला। मस्त होता ना एकदम, ज्यांचं करेक्ट आलेलं आहे त्यांच्यासाठी ऑनलाईन टाळ्या। जिन लोगों को आंसर नहीं आते थे घर पे, उन लोगों के भी आंसर आने लगे हैं। <laughs> मस्त, जबरदस्त। अरे बेंझिन नाही रे बेटा तो, इथे बेन्झिन मॉलिक्यूल, टोटल मॉलिक्यूल मध्ये कोणते कोणते ऍटम आहेत ना सगळे बघायचे पिल्या। हे बघा, हा ज्यांनी बेन्झिन म्हणून केलं ना त्यांच्यासाठी। शिवानी बैठो बेटा, अरे जो लोग खड़े हैं वो बैठो बेटा। हाँ इतना रहम दिल नहीं हूं मैं, लेकिन ना वो गलती है ना, वो गलती दोबारा नहीं करनी है। वो उसको रेड पेन से मार्क करके रखो, जिसकी वजह से आज खड़ा रहना पड़ा आप लोगों को। बहुत सिंपल क्वेश्चन था वो। बैठ जाओ, बैठ जाओ, नीचे बैठ जाओ बच्चों। सही में आंसर आने लगे, बहुत बढ़िया बेटा। यहां पर बेंजीन जरूर है, लेकिन carbon is having incomplete octet रे बच्चा। ये दोनों क्वेश्चन है, ये दोनों जो ऑप्शंस है ना मॉलिक्यूल, दोनों में कार्बोकैटायन जो है, हाँ वो प्रेजेंट है, यानी इनकम्प्लीट ऑक्टेट वाले हैं ये दोनों, राइट। और ये यहां पे पूरे सभी के ऑक्टेट कंप्लीट है बच्चा, तो ये सबसे ज्यादा स्टेबल हो गया ना।
जो लोग खड़े रहे थे उन्होंने उस क्वेश्चन को मार्क करके रखना है, पांच लोगों को सिखाना है बेटा उसको, कायमचा आयुष्यभर लक्षात राहिला पाहिजे तो प्रश्न। यस, चलो बच्चों आगे जाते हैं। Which of the following is the strongest base? बच्चों स्ट्रॉन्गेस्ट बेस कौन है? विचार करून सोडवायचा बेटा, हा चुकवायचा नाहीये, हा फुकट प्रश्न म्हणतो मी याला, जो ना चुकू शकत नाही। मैं आंसर बता दूंगा तो आपका ना कॉन्सेप्ट ही आप बोलेंगे सर इतना चिल्लर था क्या ये। तेजस्विनी परत सोडव बेटा, तनिष्का परत सोडव पिल्या। करेक्ट म्हणजे करेक्टच यायला पाहिजे। नीट ऑब्झर्व करा, प्रत्येक मॉलिक्युलला ऑब्झर्व करा। बेसिसिटी म्हणजे इलेक्ट्रॉन देण्याची कॅपॅसिटी। जर त्याचा नायट्रोजनचा इलेक्ट्रॉन रेझोनन्समध्ये असेल तर तो लवकर देणार नाही। इस नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन है बेंजीन को अटैच डोनेट करेगा, बेंजीन को अटैच डोनेट करेगा, बेंजीन को अटैच डोनेट करेगा। इसका नाइट्रोजन का इलेक्ट्रॉन बेंजीन को अटैच नहीं है, ये कार्बन को अटैच है, यानी प्लस आई इफेक्ट से सपोर्ट करेगा, प्लस आई इफेक्ट से देगा, यानी नाइट्रोजन का लोन पेयर कहीं पर भी अवेलेबल नहीं है, रेजोनेंस में नहीं जा रहा है। तो ये नाइट्रोजन का लोन पेयर है भैया डोनेट करने के लिए available. So only and only option D. खतरनाक होता ना, ज्यांची प्रॅक्टिस झालेली अगोदर चांगली त्यांना ना जबरदस्त सोपं जात आहे. ज्यांचं चुकलं त्यांनी उभं राहून दोन मिनिट श्रद्धांजली द्या. आपण टार्गेटच्या जवळपास आहोत मित्रांनो, काही क्वेश्चन्स राहिलेले आहेत. हम्म, ठीक आहे, चलो. Oxygen atom in phenol exhibits only inductive effect. दिसतायत प्रज्ञा, दिसतायत मेसेज, कारण खूप जण आहेत. ऑक्सीजन एटम फेनॉल का एग्जिबिट ओनली इंडक्टिव नहीं, इंडक्टिव दिखाता है लेकिन ओनली इंडक्टिव नहीं दिखाता. Exhibit only resonance, no, it exhibits resonance as well as inductive बच्चा, लेकिन लोन पेयर की वजह से रेजोनेंस डोमिनेटिंग इफेक्ट होता है और इंडक्टिव सप्रेस हो जाता है. So answer C is correct. Inductive never dominates resonance in oxygen, so C is the correct answer.
अच्छा लगा? हाँ ये डबल हो गया ना, हम्म, इसका ये आंसर है, डबल हो गया ये। अरे फेनॉल में दोनों दिखाता है बेटा, वो फेनॉल नहीं, किसी भी जगह पे हम देखो ना, माही और राही हम किस लिए लेते हैं बेटा आर्यंका? जब मेसोमेरिज्म सेम होता है तो हाइपर कॉन्जुगेशन देखते हैं, हाइपर कॉन्जुगेशन सेम होता है तो इंडक्टिव देखते हैं ना बेटा। तो फेनॉल ऑर्थो पैरा पोजीशन पे माइनस आर और मेटा पोजीशन पे माइनस एम दिखाता है बेटा, क्यों? Because minus M minus I दिखाता है, बिकॉज मेटा पोजीशन पे रेजोनेंस जाता नहीं ना, इसलिए तो उसका माइनस आई लेते हैं ना बेटा। हाँ चलो आगे जाते हैं। Select the correct option for stability of following resonance structure. अरे रिपीट हो गया क्या? स्लाइड रिपीट हो गया वो। Which compound shows dipole moment? हाँ ये दो बढ़िया क्वेश्चन है बेटा, ये दो एकदम बढ़िया क्वेश्चन है। Which compound shows dipole moment? One four dichlorobenzene, one four dichlorobenzene, इसका dipole mu is equal to zero होता है। ट्रांस टू ब्यूटीन, इसका भी डाइपोल बच्चा जीरो होता है, बिकॉज ये इधर और इधर इलेक्ट्रॉन देता है ऐसे अपोजिट डायरेक्शन में, mu is equal to zero. Trans one chloropropene, नहीं गलत हो गया स्ट्रक्चर, हम्म, ये प्रोपीन और ट्रांस पोजीशन पे क्लोरो, ये स्ट्रक्चर, ये एम ए प्लस आई से देगा, ये माइनस आई से खींचेगा, यानी इसमें जबरदस्त डायपोल है, जबरदस्त डायपोल, एक देने वाला दूसरा लेने वाला। And trans one two dichloroethene, trans one two dichloroethene, ये भी इसका डायपोल जीरो हो गया, ये इधर खींच रहा है, ये इधर खींच रहा है, mu is equal to zero. So third option is correct. आ गया सबसे इजी सवाल, सिर्फ स्ट्रक्चर निकालने थे और डायपोल का कॉन्सेप्ट पता चाहिए। Dipole moment of vinyl chloride is lower than that of methyl chloride. Vinyl chloride यानी ये और मिथाइल क्लोराइड यानी ये।
<laughs> एक ही रीजन है कि विनाइल क्लोराइड में ये <laughs> क्लोरीन, अभी एक क्वेश्चन देखा ना इसके जैसा हमने, ये रेजोनेंस में जाता है तो जिधर खींचना चाहिए उधर उल्टा दे रहा है ये, और इधर ये ले रहा है। So dipole moment of vinyl chloride is less than methyl chloride due to resonance, not inductive, electromeric and hyperconjugation. It is resonance answer. अरे देने वाला जब भी देता है छप्पर फाड़ के देता है। दाखवायचा आहे वरचा क्वेश्चन, घ्या। <clears throat> मस्त मज्जा आ भी गयो आज। हाँ आप तो जबरदस्त कर रहे हो बेटा आप सभी लोग। सर एक पण क्वेश्चन आतापर्यंत हार्ड गेला नाही, सगळे सोपे वाटले। वाह बढ़िया बेटा, बहुत बढ़िया। क्वेश्चन नंबर 19 चाहिए किसी को? एसीडीबी। कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ रहा है बच्चों। वरद कहता है सर तुम्ही शिकवताना स्माइल येते चेहऱ्यावर, बस हंसते रहो बेटा, ऐसे ही बड़े बड़े चीजें हम चुटकी में करते रहेंगे। एग्जाम में भी प्रॉब्लम नहीं होगा ईशा, वो दिमाग से निकालो कि एग्जाम में प्रॉब्लम हो जाता है, उल्टा एग्जाम में इसी कॉन्फिडेंस से करो। सर सब क्वेश्चन करो ना, अरे सब हो गए ना, खत्म हो गए बेटा नेहा, <laughs> खत्म, आज का सेशन पूरा हो गया। ये दो एक स्लाइड ना रिपीट हो गया था मुझसे, हाँ कॉपी पेस्ट में। Donating wins over withdrawing in OH. Exam में इसी लेवल के क्वेश्चन है बेटा, इससे तो उल्टा इजी आए थे लास्ट दो साल में। हम्म, यस, तो आज का सेशन खत्म हो गया, ऐसे मैं डिक्लेयर करता हूं, ऐसे ही एंजॉय करते रहेंगे। और कल बच्चों, कल के लेक्चर में, कल के सेशन में हम आइसोमेरिज्म लेने वाले हैं। क्या लेने वाले हैं बच्चों? आइसोमेरिज्म। तो आइसोमेरिज्म करके आना है कल। Okay, thank you, thank you very much, नमस्कार।